दोस्तों आपने देखा होगा Excel में XLOOKUP function आया है और वो जो function है VLOOKUP और XLOOKUP से काफी advance है अब problem यह है कि हमारे Excel 2016 होई चाहे 19 version हो या कोई सा भी version हो XLOOKUP काम ही नहीं करता है शो ही नहीं करता है हमापर Excel में तो मैं आपको बता दू कि यह जो XLOOKUP है यह XL के Office 365 version में यह यूज किया जाता है नॉर्मल जो हम XL यूज करते हैं उसमें नहीं आता है तो अगर आपको XLOOKUP यूज करना है तो आपको paid version लेना पड़ेगा Office 365 या फिर आप एक काम कर सकते हैं मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको online कैसे use कर सकते हैं वो भी free में आपको कोई ना तो software install करना है सीधा हम online इसको use करेंगे तो चलिए मैं आपको laptop screen पर दिखा देता हूँ यहाँ पर हम जाएंगे Google पे और हम यहाँ पर use करेंगे OneDrive जिस तरह से Google Drive होता है इसी तरह से OneDrive होता है चलिए हम यहाँ पर drive कर लेते हैं OneDrive और हम इसको login कर लेते हैं यहाँ पर हम click करेंगे Microsoft का यह product है जो कि आपको पता है MS Office जो है हमारा Microsoft का है इसको हम ले लेते हैं Indian English कोई से भी English लेते हैं अब यहाँ पर देखे sign in और sign up for free तो आप यहाँ पर free sign up कर लेना अगर आपका login नहीं है मेरा already ID password है तो मैं यहाँ पर sign in कर लेता हूँ अब यहाँ पर ID password पूछेगा जो भी आपका है वो आप यहाँ पर डाल सकते हैं अब यहाँ पर यह password पूछेगा तो password हम यहाँ पर डाल देंगे sign in sign in करने बाद आपको इस तरह का interface यहाँ पर मिल जाएगा अब यहाँ पर इस जगाँ पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखाव है Microsoft 365 तो यहाँ पर आप इसको यूज कर सकते हैं यहाँ पर है Excel, Word सारी शीज़े यहाँ पर आप यूज कर सकते हैं यह उसी तरह से है जैसे कि Google Drive पर होता है हम आपको दिखाता हूं Google Drive और यहाँ पर new में जाएंगे न हम तो यहाँ पर देखें Google Docs है Google Sheet है यह Google Sheet है और वहाँ OneDrive की Sheet है दोनों की अलग-अलग होती है यह Google वाला नहीं बनाई है और वो Microsoft वाला नहीं बनाई है ठीक है ना अच्छा हम आपको एक चीज़ और बता दूँ के मैंने MS Word का कोर्स भी लाँच कर दिया है आप मेरी वेबसाइट पर जाएंगे tegroplus.com पर तो आपको MS Word के कोर्स क जोइन कर सकते हैं चलिए यहाँ पर मैं आपको बता जेता हू Window के बारे में तो यहाँ पर हम एक्सल ऐपन कर लेते है और यहाँ पर हम जowing जो है एक्सल के जो लेटेस्ट फीचर है जो जो नह न हम् pou वह यहां पर हम यूज कर सकते हैं तो यहां पर न्यू ब्लैंक वर्कुक लिए लेता हैं तो अब यहां पर हमारा खुल चोगा है Office 365 का Excel वर्जन अब देखें यहां पर हम एक्स लोकप टाइप करेंगे इक्वल टू एक्स लोकप तो यह देखें हमारा जो function है यहां पर यह शो हो रहा है ठीक है न जो कि हम अगर नॉर्मल एक्सल में यूज करते हैं इक्वल टू एक्स लोकप तो देखें यहां पर कोई suggestion नहीं आ रहा है तो हम इसको use नहीं कर सकते हैं अब देखें यहां पर जैसे कि मैं Vlookup लिखता हूँ तो यह देखें नीचे दिखा रहा है formula available है और अगर मैं XLOOKUP लिखता हूँ इक्वल टो एक्स लोकप यह देखें नहीं दिखा रहा है तो अगर आप XLOOKUP यूज करना चाते हैं या एक्सल का कोई भी latest formula यूज करना चाते हैं अब आगे मैं कल से कुछ और वीडियो स्टार्ट करने वाला हूँ जिसके अंदर मैं XLOOKUP को detail में आपको समझाऊँगा XLOOKUP के अलग-अलग part बनाकर मैं daily जो भी मुझे time लेगा मैं daily upload करूँगा और आपको XLOOKUP के बारे में detail में समझाऊँगा और एक्स office के जो 365 के और भी formula है वो भी आपको इसमें detail में बताने वाला हूँ अब नीचे आप मुझे comment box में ये बताइएगा कि XLOOKUP में जो मैं वीडियो ला रहा हूँ क्या आपके लिए लानी चाहिए या आपको already आता है साथ में like भी कर देना जितने जादा like होंगे उससे मुझे पता चलेगा कि भाई आपको XLOOKUP सीखने की जो है इच्छा है तो चलिए दोस्तों मिलता है आप से नेक्स वीडियो में तब तक के लिए take care and goodbye